My dear students, welcome you in this new video. Guys, आज का यह वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में हम 30 मार्च को होने वाले बोर्ड एग्जामिनेशन जो कि सब्जेक्ट english से रिलेटेड होगा उसके बारे में कुछ चीज़ों को जो है कि डिटेल में जानेंगे। There are lot of queries of students related to this paper. बहुत सारे विद्यार्थी पूछ रहे हैं कि क्वेश्चंस के सेक्शन कितने होंगे, क्वेश्चन के टाइप क्या होगा, कौन से क्वेश्चन या कौन से सेक्शन में कितने marks से क्वेश्चन पूछे जाएँगे। So guys, we are going to solve all this problem in this video. तो यह वीडियो एक मास्टर वीडियो होने वाला है। अगर आप देखते हैं तो बहुत सी चीज़ें जो हैं कि आपको यहाँ से क्लियर हो जाएँगी। यहाँ तक कि मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप 70 टू 75 marks इन 10 दिनों में तैयार कर सकते हैं। Believe me guys, it is really easy to achieve 70 to 75 marks within 10 days. लेकिन उसके लिए आपको मेरे साथ 10 दिनों तक बने रहना होगा। जो चीज़ें आपको बताई जाएंगी, जो चीज़ें आपको समझाई जाएंगी, उसको आपको फॉलो करना होगा। And give me 1 hour every day. आप मुझे बस 1 घंटा दो एवरी डे, 10 दिनों में। अभी, अभी से 10 दिन रह गए हैं तो 10 दिनों में आप मुझे एक एक घंटा दो और विश्वास करो कि 70 टू 75 marks आप इजीली ऑब्टेन कर सकते हो। अगर आपने english की क्लासेस कर रखी हैं तो भी, नहीं कर रखी हैं तो भी, आप इन जो वीडियोज़ का सीरीज़ होगा आप इसे ज़रूर देखें। सो गाइस, एक रिक्वेस्ट है मेरी आपसे कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे और आपको लग रहा हो कि नहीं सर ने जो बताया है इससे हम 70 टू 75 marks अचीव कर सकते हैं, तो गाइस आपको ये वीडियो शेयर करना होगा। गाइस इससे आपको और आपके दोस्तों को, दोनों लोगों को फ़ायदा होगा और मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा कि नहीं मेरे वीडियो बच्चे देख रहे हैं, लाइक कर रहे हैं। सो मुझे एक प्रकार का इंस्पिरेशन मिलेगा, मोटिवेशन मिलेगा, जिससे कि मैं आगे का भी पार्ट बना पाऊँगा। So guys, without making any delay we start this video now. आपके ये जो 12th का एग्जामिनेशन होने वाला है NCERT pattern UP board से रिलेटेड, इसमें गाइस सेक्शन कितने होंगे? 4 होंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें सेक्शन की संख्या दे रखी है 4। सेक्शन ए, सेक्शन बी, यहाँ गाइस आप देख सकते हो सेक्शन कितने हैं, 4 हैं। Section A, B, C, D. अब यहाँ पर सेक्शन ए, बी, सी, डी तो हो गया। अब इस सेक्शन में सेक्शन को एक एक करके हम देखते हैं। जैसा कि आप सेक्शन ए की बात करो तो सेक्शन ए की अगर आप बात कर रहे हो तो सेक्शन ए की अगर आप बात करें तो देख सकते हो section A is called reading section और कंप्रीहेंशन ऑल्सो। यहाँ पर आपको क्या होता है कि गाइज आप देख सकते हो कि एक लॉन्ग पैसेज दिया जाता है and there were some questions related to this paragraph. ये पैराग्राफ किसी, अ, महान पुरुष के जीवन पर बेस्ड हो सकता है या किसी साइंस पर बेस्ड हो सकता है, I means, अ, किसी साइंस के इन्वे-, इन्वेंशन से आपका मतलब ये रिलेशन इसका हो सकता है। मतलब एक लॉन्ग पैराग्राफ दिया रहेगा, पैसेज दिया रहेगा जिसमें ढाई सौ से तीन सौ शब्द यूज होते हैं। और यहाँ पर आपको ये जो आप सेक्शन जो होता है बड़ा इंपॉर्टेंट होता है गाइज, यहाँ से फिफ्टीन marks, तो मैं कह रहा हूँ कि फिफ्टीन में से तो ट्वेल्व जो है ना आप आराम से प्राप्त कर लोगे। वो कैसे, तो मैं बताता हूँ। ये जो रीडिंग सेक्शन आप देख रहे हो, यहाँ पे वन लॉन्ग पैराग्राफ या पैसेज मैंने लिख रखा है। यहाँ पर आप देखो कि यहाँ पे लिखा है कि four multiple three, it means there are four questions of three marks, यानी कि चार क्वेश्चन तीन नंबर के पूछे जाते हैं जो कि बारह नंबर का हो जाएगा। और विश्वास कीजिए, आपने अगर कोई सीरीज खरीद रखी है किसी भी पब्लिकेशन की, that doesn't matter कि आप मेरे पास विद्या है, काका है, अवतार है, that doesn't matter. अगर आपने सीरीज ले रखी है बेटा, तो आपको मात्र सात या छः पैराग्राफ पैसेज करने हैं घर पे। सेक्शन ए उसमें दिया हुआ है, आप सीरीज में जाके ढूंढो सिलेबस में, एक एक पैराग्राफ एवरी डे आपको लगाने हैं। और उसमें आपको क्या करना है, देखिए बहुत सारे बच्चे घबरा जाते हैं ना कि सर मुझे तो हिंदी नहीं आती, english में पैराग्राफ दिया है उसका ट्रांसलेशन करने में प्रॉब्लम हो रहा है, तो मैं इसका आंसर कैसे लिख पाऊँगा। तो बेटा मैं आपको बता दूँ कि आपको हिंदी आ रही है नहीं आ रही है, इससे कोई संबंध नहीं है। एक्चुअली होता क्या है कि एग्जामिनर जो भी है कि आपका जो पेपर बनाता है वो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट पे बनाता है। It means fifty fifty का क्या मतलब है, तो फिफ्टी फिफ्टी का मतलब ये है कि इसमें पचास क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो वीक स्टूडेंट्स के लिए होते हैं, जो नॉर्मली कोई हल्का फुल्का भी पढ़ने वाला होगा तो चाहेगा अगर तो दस पंद्रह दिन की मेहनत में वो पचास नंबर साठ नंबर आराम से बिना पढ़े भी अचीव कर सकता है। वो कैसे, तो यहाँ जो सेक्शन ए आपको रीडिंग सेक्शन दिया हुआ है जहाँ बारह नंबर के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो इन ट्वेल्व marks के क्वेश्चन में गाइज क्या करना है कि आपको जो क्वेश्चन दिया होगा उसका आंसर कहाँ रहेगा, तो ये जो एक पैसेज दिया रहता है इसी पैसेज में, इसी पैराग्राफ में ये जो क्वेश्चन है फोर क्वेश्चन, इस इनके आंसर आपको वहीं मिलने हैं। और फिर मैंने आगे लिखा है three multiple one, it means तीन क्वेश्चन होंगे वन वन marks के, यानी कि थ्री marks के हो जाएंगे। ये सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, आइडम्स बेस्ड होंगे। इसमें आपको पूछा जाएगा कि ये बताइए कि ये जो शब्द दिया हुआ है इसका सिनोनिम्स आपके इस पैसेज में क्या है। तो it it might be difficult for you, but मैं कह रहा हूँ कि बारह नंबर तो आप इजीली अचीव कर सकते हो क्योंकि इनका आंसर मिल जाता है। जैसे ये कैसे दिए होते हैं थोड़ा सा मैं आपको दिखा दूँ। वेट गाइज, देखिए मैंने पीडीएफ भी खोल रखे हैं, मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। देखिए लिखा है यहाँ पे reading section, read the following passage carefully and answer the question that follows. यहाँ पर लिखा हुआ है, एक पैराग्राफ है, आप देख सकते हो। यहाँ पर जो है कि एक पूरा ये पैराग्राफ दिया हुआ है जिसमें कुछ चीज़ें, कुछ बातें लिखी हुई हैं। आपको इनको हिंदी नहीं, आपको इनको हिंदी नहीं निकालना है। आपको क्या करना है, जैसे पहला क्वेश्चन देखिए लिखा है why is man called a gregarious animal. तो इसमें ये थ्री marks का क्वेश्चन है बेटा, और इसका आंसर हम कैसे देंगे, तो man is a gregarious animal living in a society, his neighbours are the people who are immediately around him because of their close proximity and the constant pressure of society they play a critical role in our life. तो इतना लंबा नहीं लिखना है आपको, बस इतना लिखना है कि man is a gregarious animal living in a society. तो यहाँ पे बस अगर आप सोसाइटी तक भी लिख दोगे ना तो आपका काम जो है कि आसानी से हो जाएगा। ठीक है, आप चाहो तो एक लाइन थोड़ा और बढ़ा के लिख दो, अराउंड हिम तक लिख दो, नो प्रॉब्लम। अब फिर क्वेश्चन अगला है, what critical role do our neighbours play in our lives. तो लिखा है ना कि his neighbours are the people who are immediately around him because of their. तो आप ढूंढोगे ना तो कहीं ना कहीं इनके आंसर आपको ईजिली मिल जाने हैं। ये आपका एक्चुअली क्या है कि, अ, मॉडल पेपर है, ये मॉडल पेपर पब्लिश किया गया था, देख लीजिएगा इस, इसमें क्या है कि यहाँ पे आपको थ्री थ्री marks के कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं, थ्री थ्री marks के आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं यहाँ पे फोर, यानी कि ट्वेल्व marks के हैं। और ये देखिए क्या दिखा है कि the word means, which word in the passage means closeness, फिर लिखा है अपोजिट ऑफ ऑफेन, और फिर लिखा है एट हैंड। तो यहाँ से जो है ना कि यहाँ से देखो तीन ये वोके, वोकेबुलरी बेस्ड क्वेश्चंस दिए गए हैं यहाँ पे। वोकेबुलरी क्वेश्चन समझ रहे हैं ना आप लोग, तो वोकेबुलरी क्वेश्चन। सो गाइस हम पॉइंट पे आते हैं अपने, और यहाँ पर देखते हैं जो आपने लिख रखा था, जो आपने लिख रखा था, यहाँ पे आप देख रहे थे रीडिंग सेक्शन की बात हो रही थी, तो यहाँ पे आप जो है कि ट्वेल्व marks, यहाँ पे जो है कि आप ट्वेल्व marks इजीली ऑब्टेन कर सकते हैं। यहाँ पे आप जो है कि ट्वेल्व marks इजीली ऑब्टेन कर सकते हैं। ओके, अब हम आते हैं नेक्स्ट सेक्शन बी की बात करते हैं। Section B is a writing section. ये जो राइटिंग सेक्शन होता है, ये जो आपका राइटिंग सेक्शन होता है, इसमें क्या होता है कि एक लेटर लिखने को आता है और एक आर्टिकल लिखने को आता है। तो यहाँ पे लेटर और आर्टिकल राइटिंग, ये section, section A and section B मेरे ख्याल से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ईजी है। आपको विश्वास नहीं होगा अगर आप थोड़ा सा लेटर के फॉर्मेट को जाने तो यहाँ से अगर आप लेटर और आर्टिकल को मिला के सिक्स सिक्स marks का भी कर रहे हैं तो ट्वेल्व marks आप यहाँ से ईजिली ऑब्टेन कर सकते हैं। और ट्वेल्व marks आप रीडिंग सेक्शन थे, सेक्शन से, तो ट्वेल्व और ट्वेल्व ट्वेंटी फोर marks तो आपने ईजिली ऑब्टेन कर लिया। और विश्वास कीजिए अगर आपने कहा, आपने कमेंट में लिखा तो मैं ज़रूर लेटर और आर्टिकल पे आपको बस फॉर्मेट बता दूंगा।
गाइज लेटर का फॉर्मेट अगर आपको पता होगा ना तो छः नंबर पाने से आपको कोई नहीं रोक सकता। आर्टिकल का भी अपना फॉर्मेट है। आर्टिकल क्या है? Article is just like essay. पहले क्या होता था, एसे लिखने को आता था, बट ये बहुत लेंदी हुआ करता था। ये जो एसे होता था ना, ये 200 टू 250 वर्ड्स होता था। बट now article में क्या आपके लिए बेनिफिशियल है, आर्टिकल जो है कि 100 to 150 words, it means अगर आप at least 10 to 12 lines लिखते हो गाइज तो आपको ईजिली जो है कि 6 marks मिल जाएंगे, in the same way letter में मिल जाएंगे। लेकिन NCERT कहती है कि I want format. Letter का भी अपना NCERT का फॉर्मेट है, ये नहीं कि पेन उठाए और लिख दिए, आर्टिकल कुछ भी लिख दिए, नहीं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, आपने इस पर दबाकर मतलब लाइक और शेयर किया, तो मैं जो है कि अगला वीडियो लेटर और आर्टिकल पे बना के आपके सामने रख दूंगा नेक्स्ट पार्ट में। So guys must share it. तो लेटर और आर्टिकल, तो अभी तक हमने कितने नंबर देख लिए? अगर हम 10 दिन की वीडियो देखते हैं लगातार सीरीज हमारी चलती है तो 25 marks अभी तक के सेक्शन से आ चुके हैं। अभी हम क्या करते हैं, देखते हैं सेक्शन सी ग्रामर सेक्शन लिखा हुआ है। गाइज ग्रामर सेक्शन जो है कि 25 marks का है, कठिन है बट आसान है। कैसे, तो समझते हैं इस चीज़ को। ऑप्शनल क्वेश्चन पूछे जाएंगे यहाँ पर। ये जो आप देख रहे हो 5 मल्टीपल 2 इक्वल टू 10 जो आप देख रहे हो गाइज, यहाँ पे 5 क्वेश्चन जो दो दो marks के होंगे ये ऑप्शनल होंगे। मीन्स आपको यहाँ पे 4 ऑप्शन दिए जाएंगे और चारों में से एक करना होगा। अगर आपको आ रहा है, यहाँ पे मेरा एक मंत्र याद रखिएगा, अगर आपको आ रहा है ये ग्रामर सेक्शन का 10 नंबर का क्वेश्चन तो आप करिएगा, अदरवाइज थोड़ा वेट कर लीजिएगा, क्योंकि एग्जामिनेशन हॉल में कभी-कभी ऐसा माहौल बन जाता है कि कोई टीचर आके मदद कर देता है। ये बहुत अच्छी बात है कि आपको आ रहा है, that's the best thing. But अगर नहीं आ रहा है तो इस 10 नंबर को गंवाना नहीं है, क्योंकि ऑप्शन टाइप क्वेश्चंस वे क्वेश्चंस होते हैं जो आपको फुल में फुल marks दिलाते हैं। तो ये ऑप्शन टाइप क्वेश्चंस में वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पूछा जाएगा, होमोफोन्स पूछे जाएंगे, इडियम्स एंड फ्रेजेस पूछा जाएगा, एंटोनिम्स, सिनोनिम्स, यहाँ तक कि गाइस सिंटैक्स भी 2 marks का अब ऑप्शनल में दिया हुआ है। आपको विश्वास नहीं होगा, मैं आपको यहाँ दिखा सकता हूँ, वेट सॉरी वेट गाइस, यहाँ पर देखिए इस मॉडल पेपर में grammar section C grammar section है, आप देखिए यहाँ पे। तो सेक्शन सी जो ग्रामर सेक्शन दिया हुआ है इसमें देखिए लिखा है ना, choose the correct option answer the following questions, ऐसे करके दिया हुआ है। The absence of government in a court is called, तो यहाँ पे, यहाँ पे हो जाता है मोनार्की, ऑप्शन ए सही है। गाइज इसके लिए आपको वन वन याद करना पड़ता है, बट अभी उतना टाइम है नहीं तो आप इस पे ज़्यादा फोकस ना करें। अगर पॉसिबल हो तो याद कर लो, एटलीस्ट 100 वन वर्ड तो याद कर ही लो, कर लो। फिर आपको दिया है idioms and phrase inching towards, तो इंचिंग टुवर्ड्स का यहाँ पे थर्ड नंबर होगा to move slowly in a direction. तो गाइज ये सब चीज़ें कहाँ से आती हैं, तो ये सब चीज़ें आपको मिलेंगी आपको याद करने से। फिर क्या दिया है, सिनोनिम्स ऑफ मेगर, तो यहाँ पे मेगर का स्कैंटी हो जाएगा, ठीक है, कमी। अब यहाँ पे जो डी नंबर क्वेश्चन देख रहे हो ये सिंटैक्स से दिया हुआ है, One should do his duty, तो यहाँ हिज गलत है, हिज गलत है तो इसमें पूछा है कि कौन सा, which word in the sentence is an error, किसमें एक गलती है, एरर पूछा है, तो यहाँ पे हिज गलत है। क्यों? क्योंकि वन के साथ क्या आता है, तो आपने पढ़ रखा होगा वन के साथ आता है वंस, तो गलती वहाँ पे थी। फिर एंटोनिम्स ऑफ बैरन पूछा है, तो बैरन में देखिए एक फर्टाइल एक फुटाइल दिया हुआ है, तो यहाँ पे बच्चे काफ़ी डाउट में हो जाएंगे, तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही होगा, फर्टाइल। तो गाइज मैं क्या कर रहा था ना कि ये जो आपके क्वेश्चन होते हैं, सॉरी, ये जो आपके क्वेश्चन है ऑप्शन बेस्ड क्वेश्चन, ये टेन marks के जो क्वेश्चन है ये गाइज आप इजीली ऑब्टेन कर सकते हो। और अगर नहीं आएगा तो थोड़ा वेट कर लेना, दो घंटे बाद, ढाई घंटे बाद आप इसको मतलब क्वेश्चन को वहाँ पे नोट करके छोड़ दो और दो घंटे ढाई घंटे बाद आप इसको करना, यहाँ से टेन marks आप कर सकते हो। फिर ग्रामर सेक्शन में टेन marks के और क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, यहाँ पे देखिए टेन marks के और क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, लेकिन इसमें क्या अंतर है भाई, चेंज एज डायरेक्टेड, ये थोड़ा आपके लिए कठिन हो सकता है, ये आपके लिए थोड़ा कठिन हो सकता है क्योंकि लिखा है चेंज एज डायरेक्टेड। यहाँ पे क्वेश्चन आपको पूछेगा नरेशन से, ट्रांसफॉर्मेशन से, ट्रांस नरेशन से पूछेगा, ट्रांसफॉर्मेशन से पूछेगा, सिंथेसिस से पूछेगा, ठीक है। तो यहाँ पे टेन marks के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब कहोगे सर नरेशन, नरेशन से कैसे पूछेगा, तो नरेशन से जनरली आपको बनाने के लिए देगा, जैसे दे देगा he said to me are you going to school today, तो उसको चेंज करना होगा इनडायरेक्ट में। ट्रांसफॉर्मेशन में जैसे आपने पढ़ रखा होगा रिमूवल ऑफ टू, आपका ये degree, interchange of degree of comparison है, असर्टिव टू इंट्रोगेटिव है या असर्टिव टू निगेटिव है, तो ये सब चीज़ें यहाँ से पूछी जाती हैं। और सिंथेसिस, वाक्यों का संयोजन, जहाँ पे दो या दो से अधिक वाक्यों को जोड़कर एक नया सिंपल, कॉम्प्लेक्स और कंपाउंड सेंटेंस बनाना होता है, जिसमें तीनों वाक्यों के या दो वाक्यों को जिनको आप जोड़ रहे हो उनका पूरा सेंस आ जाए। तो ये पोर्शन थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है, लेकिन अगर आप देखो तो अगर आपका लक सही रहा तो अगर आप नरेशन और ट्रांसफॉर्मेशन में अगर वॉइस आ गया तो यहाँ से आप चार पाँच नंबर तो आसानी से कर ले जाओगे गाइस। तो हमने क्या देखा अभी तक, हमने देखा कि यहाँ से बारह marks यानी ट्वेल्व marks रीडिंग सेक्शन से, ट्वेल्व marks राइटिंग सेक्शन से, और आप देख सकते हो यहाँ से अगर ऑप्शन, ऑप्शन बेस्ड क्वेश्चन आप अगर आप कर ले रहे हो तो टेन में से मैं मान लेता हूँ अगर टेन में से आप एट भी कर लेते हो गाइज, सॉरी ये हो गया, वेट, ये हो गया ट्वेल्व marks, यहाँ राइटिंग सेक्शन से भी ट्वेल्व marks, और यहाँ से अगर आप मान के चलता हूँ सिक्स marks कर लेते हो, यहाँ से फोर marks कर लेते हो तो कितना हो गया ट्वेल्व ट्वेल्व ट्वेंटी फोर और टेन थर्टी फोर। और गाइस ट्रांसलेशन है तो ट्रांसलेशन में बच्चे जो है पैनिक हो जाते हैं, तो आपको पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। पैनिक होने की ज़रूरत इसलिए नहीं है क्योंकि ट्रांसलेशन मैं मानता हूँ it is the most difficult thing. Translation उसी को आएगा जिसका ग्रामर्स रूल और आपके ये वोकेबलरी जो होती हैं, ये सारी चीज़ें जब अच्छी रहेंगी तभी आप हिंदी टू english ट्रांसलेशन कर पाओगे। बट आपके लिए राहत की बात यह है कि ये फाइव marks का ही पूछ रहा है। अब जब ये फाइव marks का पूछ रहा है तो इसमें हमें ज़्यादा अटेंशन देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आपको ये आ रहा है हल्का फुल्का भी, मान लीजिए कि आपको एक पैराग्राफ बारह लाइन का दिया गया है जिसको आपको english में ट्रांसलेट करना है, पूरी कहानी के रूप में दिया गया है, आपको नहीं आ रहा है पूरा, मान लो पहली लाइन का आपको english नहीं आ रहा है, दूसरी लाइन का english नहीं आ रहा, तीसरी लाइन का आपको english आ रहा है, तो आपको पहले उस हिंदी में उससे को, जिस लाइन को, जिस लाइन का हिंदी आ रहा है, जिस लाइन का english आ रहा है, उस लाइन का हिंदी आपको लिख लेना है और उसके नीचे, उस हिंदी के नीचे उसका english ट्रांसलेशन कर देना है, तीसरी लाइन का। फिर मान लो चौथे का आपका नहीं आ रहा है, पांचवे का आ रहा है, तो फिर पांचवे का आप हिंदी लिखोगे और उसके नीचे english को, english लिखोगे। इससे क्या होगा गाइज कि जो एग्जामिनर है, अगर आप गलती से ही पूरा पहली लाइन से लेके लास्ट तक बनाते हो तो एग्जामिनर के दिमाग में होता है यार ये क्या मतलब बकवास भर दिया है। लेकिन अगर आप एक एक लाइन को जो आ रहा है, मान लो कि आपको पाँच ही लाइन, बारह में से पाँच लाइन का आ रहा है, तो पाँच लाइन की हिंदी आप लिखो पहले और फिर पाँच लाइन का क्या कर दो, फिर पाँच लाइन का जो है कि उसका english बनाओ। और विश्वास करो गाइज, यहाँ से आप आसानी से जो है ना, आसानी से जो है कि दो नंबर तो ईजिली आप ऑब्टेन कर लोगे यहाँ से। यहाँ से दो नंबर जो है कि आसानी से प्राप्त कर सकते हो आप, दो नंबर यहाँ से। तो मेरे ख्याल से हमारा हुआ था thirty five, thirty, thirty four हुआ था, ये हो जाएगा थर्टी सिक्स, ठीक है। और सेक्शन डी जो है लिटरेचर सेक्शन, जो यहाँ से आपका लिटरेचर सेक्शन डी जो है, ये लिटरेचर यानी कि जो आपका प्रोज, सप्लीमेंट्री और पोइट्री आपने पर रख, पढ़ रखा है, यहाँ से फोर्टी marks के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो कि काफ़ी बल्क है। मतलब इन सभी सेक्शनों में सबसे ज़्यादा सेक्शन में कहीं किसी marks मार्किंग की गई है तो आपकी लिटरेचर सेक्शन में है। तो अगर मैं बता दूं ना, अगर मेरे साथ आप बने रहोगे तो लिटरेचर सेक्शन में मैं बीस नंबर आपको करवा दूंगा, मेरी बात का विश्वास कीजिए, इन दस दिनों में। तो अभी तक हमारा थर्टी सिक्स हुआ था और यहाँ पे हमने पा लिया कितना, ट्वेंटी मिनिमम मैं मान के चल रहा हूँ, तो हमारा हो गया फिफ्टी टू सिक्सटी, मतलब साठ नंबर तो हम ऐसे वीडियो देखते देखते कर लिए। लेकिन अब इनके लिए हमें दस दिन का टाइम देना होगा। ये एक दिन के वीडियो में, इस मास्टर वीडियो में मैंने बस आपको एक जो है कि गाइड के रूप में एक रास्ता दिखाया है, एक आपको तरीका बताया कि कैसे आप जो है कि seventy to seventy five marks obtain कर सकते हो, थोड़ी सी मेहनत करके, दस दिनों की मेहनत करके। क्योंकि बहुत सारे कोचिंग इंस्टीट्यूशंस में ये बच्चे कंप्लेन कर रहे हैं कि सर हमने ये नहीं पढ़ रखा है, सर हमने वो नहीं पढ़ रखा है। सो गाइस, आपने जो नहीं पढ़ रखा है उसके लिए मैं हूँ और आप मेरे साथ बने रहिए। एंड आई प्रॉमिस यू कि आपको देखना एग्जामिनेशन का जब रिजल्ट आएगा तब आप कहोगे कि सर के दस दिन के वीडियो मैंने देखे और वाकई में इन वीडियोज़ ने मुझे सेवेंटी या सेवेंटी फाइव marks लाने में मेरी मदद की। बट गाइस, आपको मुझे एक घंटे पर डे देना होगा उसके लिए। सो, आज के वीडियो में इतना ही। आपको लाइक शेयर सब्सक्राइब अगर मेरे चैनल को आपने नहीं किया तो कर लीजिए। और लाइक दो सौ लाइक का टारगेट है, दो सौ लाइक आप अपने दोस्तों को शेयर कीजिए जिससे कि उनको भी बेनिफिट मिल सके और मुझे इंस्पिरेशन मोटिवेशन मिलेगा इस। So thank you for watching this video, bye.